Hello everyone and welcome to my channel, this is Amrohi. आज हम लोग Bihar Special Series के LECTURE-4 के बारे में डिस्कस करेंगे। इससे पहले हम लोगों ने LECTURE-3 तक डिस्कस किया है। अगर आपने उन वीडियोस को नहीं देखा है तो आप प्लेलिस्ट में जाकर उन वीडियोस को देख सकते हैं। आज के लेक्चर में हम लोग डिस्कस करेंगे the ancient history of Bihar-बिहार के हिस्ट्री के बारे में आज हम लोग डिस्कस करेंगे। इससे पहले हम लोग क्या करेंगे, इंडियन हिस्ट्री को थोड़ा समझेंगे, उसके बाद हम लोग बिहार के हिस्ट्री में एंटर करेंगे। ठीक है, सबसे पहले हम लोग डिस्कस करते हैं हिस्ट्री, इतिहास। ठीक है, इसको तीन भागों में डिवाइड किया गया है। ठीक है, pre historic period, proto historic period और हिस्टोरिक पीरियड। ठीक है, प्रागैतिहासिक काल क्या होता है उसके बारे में हम लोग डिस्कस कर लेते हैं। यह वह काल है जिसमें लिपि का आविष्कार नहीं हुआ था, नो स्क्रिप्ट। ठीक है, यानी लिखित हमको जो है कोई एविडेंस नहीं मिला था, रिटन एविडेंस नहीं मिला था, उस काल को हम क्या कहते हैं, प्री हिस्टोरिक पीरियड कहते हैं या प्रागैतिहासिक काल कहते हैं। ठीक है, उसके बाद नेक्स्ट है प्रोटो हिस्टोरिक पीरियड, अर्ध ऐतिहासिक काल। ये क्या होता है, इसमें लिपि का आविष्कार हुआ था, ठीक है, बट not readable, अभी तक इसको पढ़ा नहीं जा सका है। जैसे आप कह सकते हैं इंडस वैली सिविलाइजेशन की बात कीजिए, ठीक है, सिंधु घाटी सभ्यता की बात कीजिए, तो अभी तक उसकी स्क्रिप्ट को, लिपि को नहीं पढ़ा जा सका है। उसका लिपि क्या होता था, पिक्टोग्राफिक होता था, मतलब चित्रात्मक होता था। कोई एक चित्र बना दिया जाता था, इस, इस तरह से कोई एक चित्र बना दिया जाता था और ठीक है, तो चित्रात्मक होता था, इस वजह से अभी तक उसको आ, हम लोग नहीं पढ़ सके हैं। ठीक है, उसके बाद आता है हिस्टोरिक पीरियड, ठीक है, ऐतिहासिक काल, जिसमें रिटन एविडेंस हमको मिलता है, नहीं, लिपि मिलता है, उस काल को हम लोग क्या कहते हैं, हिस्टोरिक पीरियड कहते हैं, यानी ऐतिहासिक काल कहते हैं। ठीक है, उसके बाद हम लोग डिस्कस करेंगे the stone age. ठीक है, स्टोन एज के बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे। ये तीन भागों में डिवाइड किया हुआ है। एक है पैलियोलिथिक एज, पूरा पाषाण काल, दूसरा है मेसोलिथिक एज, मध्य पाषाण काल, तीसरा है न्यूलिथिक एज, नवपाषाण काल। ठीक है, सबसे पहले हम लोग देख लेते हैं पैलियोलिथिक एज। ठीक है, पूरा पाषाण काल, हेवी स्टोन। ठीक है, यहाँ पे हेवी स्टोन का जो है प्रयोग किया जाता था। ठीक है, और लोग क्या यहाँ पे हंटिंग करते थे, शिकार वगैरह करते थे। ठीक है, उसके बाद जो है मेसोलिथिक एज में क्या हुआ, जो यहाँ पे हैवी स्टोन का प्रयोग करते थे वो थोड़ा टीनी हो गया, माने थोड़ा स्मॉल हो गया, छोटा हो गया। ठीक है, तो यहाँ पे टूल्स थोड़ा क्या हुआ, छोटा हो गया। और यहाँ पे लोग क्या करने लगे, शिकार भी करते थे, फूड गैदर भी करते थे। ठीक है, और टेमिंग एनिमल, यानी क्या करते थे, आ, पशु को क्या करने लगे, पालतू बनाने लगे। जैसे सबसे पहला जो आ, पालतू बनाया गया था वो कुत्ते को बनाया गया था। ठीक है, उसके बाद हम लोग नेक्स्ट देख लेते हैं न्यूलिथिक एज, नवपाषाण काल, ठीक है। इसमें क्या हुआ कि शार्प टूल्स, माने जो टूल्स थे यहाँ पे क्या था, हेवी टूल्स थे, और यहाँ पे आके क्या हुआ, थोड़ा टेनी हो गया। उसके बाद यहाँ पे बहुत ज़्यादा शार्प हो गया, ठीक है, शार्प हो गया तो यहाँ पे हंटिंग करना लोगों को जो है आसान होने लगा। उसके बाद एग्रीकल्चर भी यहाँ शुरू हो गई, ठीक है, यहाँ से एग्रीकल्चर का शुरुआत होता है। उसके बाद हम लोग चलते हैं बिहार में, ठीक है। बिहार में कौन कौन सा जो है आपको साइट मिला है, स्थल मिला है, उसके बारे में हम लोग डिस्कस कर लेते हैं, ठीक है। बिहार की बात करें तो बिहार में पूरा पाषाण काल के भी साइट मिले हैं, ठीक है, मध्य पाषाण काल के भी साइट मिले हैं, नवपाषाण काल के भी साइट मिले हैं, ठीक है। तो बिहार में हम लोग देख लेते हैं excavations of the stone age, ठीक है, यहाँ खुदाई के बारे में बात करते हैं, ठीक है। Old stone age palaeolithic age को कहा जाता है, ठीक है। मैसोलिथिक एज, ठीक है, मैसोलिथिक एज में जो हम लोग को, अ, साइट मिला है वो मुंगेर में मिला है। यहाँ पे क्या है, छोटे औजार मिले हैं, ठीक है। उसके बाद आता है न्यूलिथिक एज, ठीक है, हम लोग न्यूलिथिक एज को, अ, डिटेल से डिस्कस करेंगे। Early stone age site have been found at Pesra, Munger, Gaya वगैरह में पाया गया है, ठीक है। यहाँ जो टूल्स पाए गए हैं हैंड एक्सेस, क्लेबर्स यानी हस्त कुल्हाड़ी, चाकू वगैरह पाया गया है, ठीक है। न्यूलिथिक कल्चर की बात करें तो first Neolithic culture was found at Chirand, कहाँ पे, सारण में। सारण में सबसे पहला, यहाँ पे सबसे पहला जो साइट पाया गया न्यूलिथिक एज का वो कहाँ पे पाया गया, सारण डिस्ट्रिक्ट, ठीक है, चिरांद में पाया गया है, ठीक है, यहाँ पे चिरांद सारण डिस्ट्रिक्ट में पाया गया, ठीक है। ये क्या है, first site of Neolithic age, ठीक है, प्रथम नवपाषाण काल का ज्ञात स्थल है बिहार में, ठीक है। उसके बाद अदर साइट की बात करें तो अदर साइट जैसे अन्य स्थल की बात करें तो चेचर कहाँ पे पाया गया, वैशाली में पाया गया। यहाँ पे चेचर, ये जो यहाँ पे वैशाली है, यहाँ पे चेचर पाया गया है, ठीक है। उसके बाद हम लोग बात करें, ठीक है, सेनुवर रोहतास में पाया गया है, ठीक है, रोहतास यहाँ पे पाया गया है, सेनुवर यहाँ पाया गया है। उसके बाद हम लोग बात करें मनेर, मनेर कहाँ पे पाया गया है, पटना में पाया गया है, ठीक है, यहाँ पे क्या पाया गया है, मनेर, ठीक है। उसके बाद हम लोग बात करें कि तराडीह गया में पाया गया है, ठीक है, यहाँ पे तराडीह पाया गया है। उसके बाद बरूडीह ये सिंहभूम में पाया गया है, ठीक है। उसका black and red ware, uh, डिस्कवर्ड, यानी वेयर मतलब होता है सामान, ठीक है। ब्लैक एंड रेड जो मान लीजिए कि पॉटरी वगैरह की बात करें तो वो कहाँ पाया गया है? राजगीर में पाया गया है, सोनपुर गया में, ठीक है। उसके बाद हम लोग चालकोलिथिक कल्चर के बारे में थोड़ा डिस्कस कर लेते हैं, ठीक है। ये जब एज ख़त्म होता है टोटल आपका पैलियोलिथिक, मेसोलिथिक और न्यूलिथिक कल्चर ख़त्म होता है, उसके बाद चालकोलिथिक कल्चर शुरू होता है, चालकोलिथिक एज आता है, ठीक है। तो ये जो यहाँ पे क्या होता है, ताम्रपाषाण युग, यानी यहाँ पे ताम्रपाषाण यानी स्टोन तो था ही, उसके बाद यहाँ पे कॉपर का इस्तेमाल किया जाता है। आप पढ़े भी होंगे कि सबसे पहला धातु क्या है, कॉपर है, ठीक है। तो कॉपर यहाँ पे स्टोन का इस्तेमाल के साथ साथ क्या करते थे लोग, कॉपर का भी इस्तेमाल कर रहे थे, ठीक है। तो बिहार की बात करें तो बिहार में कहाँ पाया गया ये, ठीक है, जो चालकोलिथिक साइट है बिहार में कहाँ पाया गया है, वो चिरांद में पाया गया है, ठीक है, चिरांद में पाया गया है, चेचर में पाया गया है, ठीक है। उसके बाद ये इंट्रोड्यूस आयरन, यहाँ पे आयरन का भी इंट्रोड्यूस हो गया था, ठीक है। उसके बाद हम लोग डिस्कस कर लेते हैं वैदिक कल्चर को हम लोग बिहार के रिस्पेक्ट में थोड़ा डिस्कस कर लेते हैं। बिहार का पहला वर्णन जो मिलता है वो शतपथ ब्राह्मण में मिलता है, यानी बिहार के भौगोलिक क्षेत्र का वर्णन कहाँ मिलता है, शतपथ ब्राह्मण में मिलता है। ऋग्वेद में बिहार के लिए कीकट शब्द का इस्तेमाल किया गया है, ठीक है। सिक्स सेंचुरी की बात करें, फोर स्टेट इन बिहार, ठीक है, विदेहा, मिथिला, वैशाली, अंग और मगध, ठीक है। तो विदेहा के बारे में हम लोग थोड़ा सा यहाँ पे डिस्कस कर लेते हैं। Videha located on the north side of Ganga, ठीक है। विदेहा में मोनार्की था, यानी राजा का शासन था। The dynasty of Videha was descended from Ikshvaku son Nimi, ठीक है, founder of this dynasty. Nimi जो है इस डायनेस्टी का फाउंडर थे, ठीक है। उसके बाद क्या हुआ कि जो विदेहा है, विदेहा को बाद में क्या कर दिया गया, रिप्लेस कर दिया गया रिपब्लिक में, गणराज्य में, ठीक है। उसके बाद बाद में इसको वज्जी गणराज्य से मिला लिया गया है। इसीलिए जो है हम लोग यहाँ पे जब डिस्कस करते हैं सिक्सटीन महाजनपद, सिक्सटीन महाजनपद में विदेहा का जिक्र नहीं है। क्यों? क्योंकि विदेहा को बाद में वज्जी से मिला लिया गया था, ठीक है। उसके बाद हम लोग सिक्सटीन महाजनपद के बारे में डिस्कस कर लेते हैं। सिक्सटीन महाजनपद का जो उल्लेख किया गया है, यानी मेंशन किया गया है, वो अंग उत्तर निकाय में किया गया है, ठीक है। इसमें से जो सोलह महाजनपद है, इसमें से तीन महाजनपद बिहार में है, अंग, वज्जी और मगध इन बिहार, ठीक है। ये तीन बिहार में है, ठीक है। इसके बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे। अब जब ANCIENT HISTORY पढ़ेंगे, इंडियन ANCIENT HISTORY, उसमें आप जो है सोलह महाजनपद को पढ़ेंगे, ठीक है। तो पहले क्या होता था, जो छोटा भाग था उसको हम लोग कहते थे जन, ठीक है। उसके बाद जब थोड़ा बड़ा हुआ तो जनपद हुआ, ठीक है। उसके बाद इससे भी बड़ा हुआ तो उसको महाजनपद कहा गया, ठीक है।
ठीक है, तो आज हम लोग ब्रीफली डिस्कस कर लेते हैं अंग और वज्जी को। मगध को हम लोग नेक्स्ट क्लास में डिस्कस करेंगे। ठीक है, अंग कहाँ तक फैला हुआ है? इस अभी जो इसका जो प्रेजेंट में फैला हुआ है ये फैला है, फैला हुआ है भागलपुर प्लस मुंगेर डिस्ट्रिक्ट में। ठीक है, अंग भागलपुर और मुंगेर तक फैला हुआ है। ठीक है, मुंगेर यहाँ है। ठीक है, तो भागलपुर और मुंगेर तक ये फैला हुआ है। इसका जो कैपिटल है चंपा है। ठीक है, फर्स्ट किंग की बात करें तो टिटिक शू है। ठीक है, लास्ट किंग की बात करें तो कर्णा है। लास्ट इंडिपेंडेंट रूलर की बात करें तो ब्रह्मदत्त है। ठीक है, उसके बाद हम लोग वज्जी के बारे में थोड़ा सा डिस्कस कर लेते हैं। वज्जी क्या है? एक रिपब्लिक है, गणराज्य है। ठीक है, जितने भी यहाँ पे महाजनपद हैं, सोलह महाजनपदों में से ये क्या है? गणराज्य है। वैशाली, ये जो फैला हुआ है वैशाली, मुजफ्फरपुर, ठीक है, इसका जो कैपिटल है वो वैशाली है। ये जो वज्जी है यहाँ आठ छोटे बड़े रिपब्लिक मिल मिल के जो है वज्जी का निर्माण किया गया था। ठीक है, बाद में इसको लिच्छवी भी कहा गया था। ठीक है, उसके बाद हम लोग मगध, मगध जो फैला हुआ है पटना प्लस गया, शाहाबाद, ठीक है, साउथ ऑफ गंगा, ये फैला हुआ है। तो नेक्स्ट क्लास में हम लोग जो है आ, मगध डायनेस्टी के बारे में डिस्कस करेंगे। ठीक है, आज के लिए बस इतना ही। Thanks for watching.
Hope you enjoyed this video. For the latest video, like and subscribe my channel and don't forget to press the bell icon to stay updated. Thanks for watching.